दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं ब्राइटकॉम ग्रुप लिमिटेड के बारे में। आज के दिन यानी कि 6 जनवरी 2022 के दिन हमें ब्राइटकॉम ग्रुप लिमिटेड की बोर्ड मीटिंग हेल्ड होते हुए देखने को मिलने वाली थी और फाइनली वो बोर्ड मीटिंग पूरी तरीके से कंक्लूड हो चुकी है और बोर्ड मीटिंग के आउटकम्स भी यहां पर निकल कर आ चुके हैं। तो यदि आपने भी ब्राइटकॉम ग्रुप लिमिटेड के अंदर Investment कर रखा है या फिर आप Investment करने का मन बना रहे हैं तो इस बोर्ड मीटिंग्स को आपको जरूर जानना चाहिए, क्योंकि जो बोर्ड मीटिंग्स के आउटकम्स निकल कर आए हैं, जिस नए बिजनेस में कंपनी अब उतरने जा रही है, कहीं ना कहीं वो शेयर होल्डर्स के लिए लॉन्ग टर्म पर्पस के लिए काफ़ी एक पॉजिटिव न्यूज़ देखने को मिल रही है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना आपका टाइम वेस्ट किए, लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। बात करें ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के आज के ट्रेडिंग सेशन के बारे में, तो आज के दिन हमें इस शेयर के अंदर फाइनली 5% का अपर सर्किट देखने को मिल चुका है, क्योंकि बहुत टाइम से ये शेयर हमें स्ट्रगल करते हुए देखने को मिल रहा था। आप देख सकते हैं एक कंसोलिडेशन फेज में जाता हुआ देखने को मिल रहा था, जिस कारण से यहां पर ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के जितने भी शेयर होल्डर्स हैं वो काफी ज्यादा पैनिक ले रहे थे। लेकिन फाइनली आज के दिन जो बोर्ड मीटिंग्स के आउटकम्स निकल कर आए हैं उसके बाद मैं ये कह सकता हूं कि अब आपको इस शेयर के अंदर अगेन एक बड़ा रिवर्सल देखने को मिल सकता है। पिछले एक साल में ब्राइटकॉम ग्रुप लिमिटेड ने भी काफी शानदार रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। लगभग 2400% तक के रिटर्न्स हमें यहां पर देखने को मिल चुके हैं और साथ ही साथ ब्राइटकॉम ग्रुप लिमिटेड के अंदर जो वॉल्यूम बेस्ड काम है वो भी शानदार हमें देखने को मिल रहा है। अब सबसे पहले मैं आपको ब्राइटकॉम ग्रुप लिमिटेड के बोर्ड मीटिंग के आउटकम्स बता देता हूं, उसके बाद में हम कंपनी के कुछ और पैरामीटर्स को यहां पर जानेंगे। तो आप देख सकते हैं 6 जनवरी 2022 रिसेंटली कंपनी के ये बोर्ड मीटिंग्स के आउटकम्स निकल कर आए हैं और यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज देखी जा रही है वो कंपनी के नए बिजनेस से रिलेटेड। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि BRIGHTCOM group limited digital audio को लेकर यहां पर काफी ज्यादा बुलिश देखने को मिल रहा है। यानी कि 12 मार्च 2021 के दिन इन्होंने अनाउंसमेंट भी करी थी कि ये नए बिजनेस में कदम रखने वाले हैं जो कि डिजिटल ऑडियो से रिलेटेड होने वाला है। और आप देख सकते हैं a key strategic growth area for Brightcom, यानी कि ब्राइटकॉम के ब्राइटकॉम शेयर्स के अंदर, ब्राइटकॉम कंपनी के अंदर आपको डिजिटल ऑडियो के आने के बाद में काफी शानदार ग्रोथ देखने को मिल सकती है, क्योंकि यहां पर जो स्टेटमेंट निकल कर आया है ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड की तरफ से, उसमें लगभग डिजिटल ऑडियो की ग्रोथ है, जो डिजिटल ऑडियो की ताकत है, अगर आप उसका अंदाजा लगाएंगे तो लगभग 204 million listeners in the US alone हमें यहां पर देखने को मिलते हैं। यानी कि सेकंड मोस्ट पॉपुलर एक्टिविटी हमें डिजिटल ऑडियो के अंदर ये देखने को मिलती है। जैसा कि आपको बताया कि ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड डिजिटलाइजेशन पर काफी ज्यादा तरीके से फोकस करते हुए कंपनी देखने को मिल रही है और इसी कारण कंपनी डिजिटल ऑडियो की तरफ मूव करने जा रही है। तो यहां पर डिजिटल ऑडियो को लेकर यहां पर जो डाटा ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड की तरफ से निकल कर आया है, कह सकते हैं कि बहुत ही शानदार है और काफ़ी बड़ा मार्केट ये कैप्चर करने जा रहे हैं। आप देख सकते हैं this 4.2 billion US dollar digital audio market has only been expanding since. Digital audio is the ultimate multitasking media channel whereby nearly 50% of millennials and Gen Zs listen to digital content. तो कहीं ना कहीं इतना बड़ा मार्केट होने के कारण ही कंपनी ने ये पॉजिटिव स्टेप्स उठाई है और अब ब्राइटकॉम ग्रुप लिमिटेड इसके अंदर Investment करने भी जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, कंपनी लगभग मार्च 2021 से डिजिटल ऑडियो पर काम कर रही थी, लेकिन इनके बोर्ड की तरफ से हमें अप्रूवल देखने को नहीं मिल रही थी। फाइनली आज के दिन बोर्ड्स ने इस नए बिजनेस को लेकर अप्रूवल दे दी है और नेक्स्ट वन टू टू वीक्स के अंदर आपको इस नए बिजनेस के अंदर ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड की तरफ से लगभग 1000 करोड़ रुपए का Investment देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ इस बोर्ड मीटिंग्स के आउटकम्स में यही एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी जो कि मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। बल्कि ये जो पूरी ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड की तरफ से जो बोर्ड मीटिंग्स के आउटकम शेयर करे गए हैं ये तो काफ़ी बड़े हैं। अगर आप इसे डिटेल में रीड करना चाहते हैं तो ये मैं आपको हमारे Telegram Channel Bazar Ki Khabar पर शेयर कर दूंगा, जहां से आप इसको डिटेल में रीड कर सकते हैं। लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स था वो मैं आपके साथ कवर कर चुका हूँ। अब बात करें कि क्या आपको ब्राइटकॉम ग्रुप लिमिटेड के अंदर Investment करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, तो उसके लिए अगर मैं अगेन आपको यानी कि कंप्लीट एनालिसिस तो मैंने इस इस शेयर के ऊपर कर रखी है, लेकिन मैं अगेन आपको यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स अगर बताने की कोशिश करूं तो ब्राइटकॉम ग्रुप लिमिटेड जो कि हमें यहाँ पर लगभग 2010 में लिस्टेड होते हुए देखने को मिली थी, इनकॉर्पोरेट होते हुए देखने को मिली थी, माफ करिएगा, जिसका नाम पहले आपको लिकॉस इंटरनेशनल लिमिटेड देखने को मिलता था, लेकिन यही नाम 2018 में चेंज होकर ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड कर दिया गया। The company is a global provider of online और डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज। जैसा कि मैंने आपको कहा कि कंपनी डिजिटलाइजेशन पर वर्क करती है और जिस प्रकार से ऑनलाइन डिजिटल मार्केट की डिमांड आने वाले फ्यूचर में बढ़ने वाली है, इस कंपनी को उसका काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के लिए एक पॉजिटिव न्यूज जो निकल कर आती है वो है इनका डेप्ट इक्विटी रेशो। जी हाँ दोस्तों, कंपनी के ऊपर ना के बराबर कर्ज है, जिस कारण से इस कंपनी को पर्सनली मैं भी यहां पर प्रिफर करता हूं। अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से बात करी जाए तो काफी तेजी से कंपनी ग्रो कर रही है, यानी कि आज से ठीक एक साल पहले जो कंपनी हमें एक स्मॉल कैप देखने को मिलती थी, वही कंपनी अब हमें मिड कैप के अंदर जाते हुए देखने को मिल रही है। साथ ही साथ कंपनी का अगर आप क्वार्टरली परफॉर्मेंस भी देखेंगे तो वो भी कंटिन्यूसली ग्रो होते हुए हमें देखने को मिल रहा है। यानी कि सेल्स की अगर बात करें तो सितंबर क्वार्टर में कंपनी ने उननब्बे करोड़ रुपए की सेल्स डिक्लेयर करी थी, जिसके सामने अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करी जाए तो उनचालीस लाख रुपए का कंपनी ने ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी जनरेट किया था, जिस कारण से अगर कंपनी के नेट प्रॉफिट की भी बात करें तो बीस लाख रुपए का कंपनी ने नेट प्रॉफिट जनरेट किया था, जो कि कह सकते हैं कि पिछले दो क्वार्टर के कंपेरिजन में तो डिक्लाइन हुआ है, लेकिन ओवरऑल कंपनी अभी भी हमें प्रॉफिट मेकिंग देखने को मिल रही है।
सबसे बड़ी बात यह है कि कंपनी के ईयरली परफॉर्मेंस को अगर हम मेजर करें तो वहां पर हमें शानदार ग्रोथ देखने को मिल रही है। सबसे पहले अगर हम ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड की करंटली सेल्स की बात करें तो 346 करोड़ रुपए की कंपनी सेल्स डिक्लेयर कर रही है और वहीं अगर नेट प्रॉफिट की बात करें तो 9 करोड़ रुपए का कंपनी नेट प्रॉफिट यहां पर जनरेट कर रही है। अगली अपडेट के बारे में बात करें तो वो है कंपनी की बैलेंस शीट। जी हाँ दोस्तों, कंपनी के रिजर्व और कंपनी के बोरोइंग्स की बात करें तो 661 करोड़ रुपए के कंपनी के पास हेल्दी रिजर्व हैं और उसी के अगेंस्ट कंपनी के पास 98 करोड़ रुपीस की बोरोइंग्स है, यानी कि कंपनी के पास काफ़ी हेल्दी रिजर्व भी हैं और एक मिड कैप कंपनी के पास में एक बहुत ही कम हमें यहाँ पर डेप्ट देखने को मिलता है। यानी कि अगर आप देखेंगे तो ईयरली बेसिस पर कंपनी कंटिन्यूसली अपने डेप्ट को रिड्यूस करते हुए आ रही है। ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के अंदर एक ही नेगेटिव पॉइंट हमें देखने को मिलता है, वो है इनकी शेयर होल्डिंग्स पैटर्न। जी हाँ दोस्तों, प्रमोटर्स का स्टेक यहाँ पर सिर्फ 22% का देखने को मिलता है, जो कि एक नेगेटिव पॉइंट्स, एक लो पॉइंट्स यहाँ पर कंपनी के अंदर हमें देखने को मिलता है। बाकी अगर फाइनेंशियल नंबर्स साथ ही साथ डेप्ट रेशियो और अगर कंपनी की फ्यूचर ग्रोथ की बात करी जाए तो वहां पर तो ये शेयर्स काफ़ी ज़्यादा बुलिश हमें देखने को मिलता है। अगर आने वाले क्वार्टर में प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग्स को इंक्रीज करते हैं और क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में हमें इन्हें काफ़ी अच्छी रिकवरी देखने को मिलती है तो ये शेयर भी आपको मल्टी बैगर रिटर्न्स बनाकर दे सकता है, ऑलरेडी दे चुका है और आगे भी दे सकता है। ब्राइटकॉम ग्रुप लिमिटेड यानी कि बीसीजी के जो टारगेट है वो नेक्स्ट फाइव ईयर्स में आपको 500 प्लस भी देखने को मिल सकते हैं। तो यदि आपने इस कंपनी के अंदर Investment कर रखा है तो लॉन्ग टर्म पर्पज से आप अपनी पोजीशंस को होल्ड करके रख सकते हैं। शॉर्ट टर्म में भी आपको जो न्यूज़ यहां पर निकल कर आई है, जो बोर्ड मीटिंग के आउटकम्स निकल कर आए हैं, उस वजह से कल के ट्रेडिंग सेशन में भी आपको काफ़ी बड़ी तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।